हेलो दोस्तों, welcome back to another video. उम्मीद करते हैं दोस्तों आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Shine 125 को लेने के ऐसे कौन से टॉप फाइव रीज़न है जिस रीज़न से दोस्तों आपको ये बाइक खरीदनी चाहिए। देखिए आपको पता है होंडा की जो Shine 125 है दोस्तों वो काफ़ी ज़्यादा पसंद की जाने वाली बाइक है। इंडियन मार्केट में दोस्तों कहीं ना कहीं इस बाइक का जो क्रेज़ है वो काफ़ी ज़्यादा हो चुका है। तो आपके दिमाग में ये भी चीज़ आती होगी कि भाई मैं इसे ले तो लूँगा तो कहीं मुझे नुकसान ना हो जाए। तो भाई आपको ये पता होना चाहिए कि ऐसे कौन से कारण है जिस कारण से आपको ये बाइक लेनी चाहिए। सो आज की वीडियो आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग प्लस इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर दोस्तों आप जानना चाहते हैं इसके टॉप फाइव रीज़न के बारे में तो चलिए फिर आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं, बात कर लेते हैं Shine 125 के बारे में। दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे इसके प्राइस के बारे में, आपको ये क्या प्राइस देखने को मिलती है। अब जाहिर सी बात है कोई भी चीज़ खरीदने वाले खरीदने की सोच रहे हैं तो सबसे पहले अपने बजट के बारे में सोचते हैं कि हमारे पास पैसा कितना है। दोस्तों जितना हमारे पास पैसा होता है, जितना हमारे पास बजट होता है, उसके हिसाब से हम किसी चीज़ को डिसाइड करते हैं। आपको बताना चाहूँगा दोस्तों इसमें आपको ना दो model मिलता है, आप जानते होंगे, एक आपको डिस्क वाला model मिलता है, एक आपको नॉन डिस्क model मिलता है। अगर आप डिस्क वाला model लेंगे दोस्तों तो आपको लगभग एटी थाउजेंड, अस्सी हज़ार से इक्यासी हज़ार रुपये के आसपास की एक्स शोरूम प्राइस आती है। वहीं अगर दोस्तों आप डिस्क वाला model लेंगे तो आपको लगभग चौरासी हज़ार रुपये एक्स शोरूम प्राइस आएगी। Non disc eighty thousand with disc model चौरासी हज़ार रुपये के आसपास की आपको एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिल जाती है। चलिए अब आ जाते हैं दोस्तों इसके डिटेल, मतलब टॉप फाइव रीज़न में कौन कौन से ऐसे रीज़न है। दोस्तों Shine 125 को खरीदने का जो सबसे पहला रीज़न निकल के आता है वो निकल के आता है दोस्तों इसकी परफॉर्मेंस। देखिए अगर आपको परफॉर्मेंस नहीं चाहिए तो भाई आप एक 100 सीसी के बाइक के साथ में भी जा सकते हैं, लेकिन भाई आप 125 लेंगे क्यों? आपको परफॉर्मेंस चाहिए, आपको हाईवे में पावर चाहिए। तो दोस्तों इसका जो पावर एंड परफॉर्मेंस है आपको बहुत अच्छा देखने को मिल जाता है। ये आपको मिनिमम 10.6 का पीएस पावर देती है, यानी 11 के आसपास का जो टॉर्क है वो हमें इस बाइक में देखने को मिलेगा। तो अगर आप देखें तो इतनी पावर एंड इतना टॉर्क आपको इसमें मिल रहा है कि आप इनफ काफ़ी कंफर्टेबल जो राइड है आप इसमें हाईवे में कर पाएंगे और काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दोस्तों आपको ये बाइक निकाल कर दे देती है। तो ये पहला कारण है जिस कारण से दोस्तों आपको ये बाइक खरीदना चाहिए। दोस्तों तो दूसरा रीज़न निकल के आता है इस बाइक को खरीदने का, वो निकल के आ जाता है दोस्तों इसका इंजन। अब देखिए किसी भी बाइक का अगर इंजन बेहतर है तो जाहिर सी बात है वो बाइक बेहतर है। देखिए आपको मैं क्लियर करना चाहूँगा कि होंडा एक जापानीज ब्रांड है। सो दोस्तों जापानीज ब्रांड होने की वजह से आपको इसका जो इंजन क्वालिटी है ना वो आपको बहुत बेहतर देखने को मिलता है। और भाई मुझे ऐसा लगता है कि ये बाइक मिनिमम जो है ना मतलब आप 50 से साठ हज़ार किलोमीटर तक भी आप इसे राइड करते रहेंगे तो उसके बाइक में आपको कोई इशू नहीं आने वाला। तो ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है दोस्तों जिस रीज़न से आपको ये बाइक लेना चाहिए, क्योंकि इसका जो इंजन क्वालिटी भाई वो आपको बहुत बेहतर देखने को मिल जाता है। दोस्तों नेक्स्ट रीज़न है इस बाइक को खरीदने का, वो निकल के आता है दोस्तों इसका कंफर्ट। अब जाहिर सी बात है दोस्तों कि अगर हम भाई बाइक ले रहे हैं, ठीक है, तो भाई उसमें हमारे लिए कंफर्ट भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है। आपको मैं क्लियर करना चाहूँगा ये जो बाइक है दोस्तों बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है।
इस बाइक को आप मेरे हिसाब से कंटिन्यू मान के चलिए दो सौ किलोमीटर भी कंटिन्यू चलाएंगे तो भी दोस्तों आपके बैक में एंड शोल्डर में आपको कोई भी इशू नहीं आने वाला। तो इस रीज़न से भी दोस्तों आप इस बाइक को खरीद सकते हैं। काफ़ी कंफर्टेबल बाइक हमें ये देखने को मिल जाती है। दोस्तों इसे खरीदने का नेक्स्ट रीज़न है इसका माइलेज। अब देखिए आपको पता है दोस्तों इंडियन मार्केट में पेट्रोल का प्राइस कहाँ तक पहुँच चुका है। जिस हिसाब से दोस्तों पेट्रोल का प्राइस है उस हिसाब से भाई हमें माइलेज भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है। आपको मैं क्लियर करना चाहूँगा ये बाइक का माइलेज बहुत अच्छा निकल कर आता है दोस्तों। ये बाइक मिनिमम आपको है मिनिमम 45 टू 60 के आसपास का माइलेज इजीली आपको ये ऑफर कर देती है। ये भी बहुत बड़ा कारण है जिस रीज़न से दोस्तों आप इस बाइक को ले सकते हैं। दोस्तों इसका जो नेक्स्ट रीज़न है इसे खरीदने का वो है दोस्तों इसका मेंटेनेंस कॉस्ट। आपको बताना चाहूँगा दोस्तों इस बाइक का जो मेंटेनेंस कॉस्ट है ना वो भी बहुत ही कम है, काफ़ी ईजी टू मेंटेन बाइक है। देखिए पहली बात तो छोटा सीसी का इंजन है, तो जाहिर सी बात है भाई अगर छोटा सीसी का इंजन है तो भाई कितना ही आपको मेंटेनेंस लगेगा। मेंटेनेंस काफ़ी लो है, प्लस इंजन की क्वालिटी बहुत अच्छी है, जापानीज ब्रांड है तो इंजन क्वालिटी आपको बहुत सुपर मिलता है। इस वजह से क्या होता है कि काफ़ी ज़्यादा ये ईजी टू मेंटेन हो जाती है दोस्तों, काफ़ी कम जो है आपको इसमें खर्च करने पड़ेंगे भाई। मतलब ऐसी बाइक आप इजीली इसे चलाइए, रफ चलाइए तो भी आपको कोई इशू नहीं आने वाला। यह भी एक बहुत बड़ा रीज़न है जिस रीज़न से दोस्तों आप इस बाइक को खरीद सकते हैं। दोस्तों इसे खरीदने का जो नेक्स्ट रीज़न निकल के आता है वो निकल के आता है दोस्तों इस बाइक का फीडबैक। अब जाहिर सी बात है यार, अगर हम कोई भी चीज़ लेने वाले लेने की सोच रहे हैं तो सबसे पहले हम ये सोचते हैं कि भाई साहब इस बाइक का रिव्यू कैसा है। आपको मैं क्लियर करना चाहूँगा दोस्तों, आप किसी भी लोग से पूछिए, इसका जो रिव्यू निकल कर आता है ना भाई वो बहुत अच्छा निकल के आता है। भाई लोग आपको यही बोलेंगे कि भाई इसका जो रिव्यू है वो इतना ज़्यादा बेहतर है कि आपको इसमें ना कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। इवन अगर दोस्तों आप जो चला रहा है उससे अगर आप पूछेंगे तो आपको यही बोलेगा कि भाई तू होंडा की बाइक ले रहा, आग बंद कर और इस बाइक के साथ में चला जा। ऐसी बाइक आपको जो है साइन देखने को मिलती है। तो ये भी बहुत बड़ा कारण है दोस्तों जिस कारण से आप इस बाइक को ले सकते हैं। बाकी दोस्तों देखिए मेरे हिसाब से जितने कारण थे मैंने आपको बताया है। अगर आपके हिसाब से आपको लगता है कि समीर भाई आपने ये कारण छोड़ा तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। सो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको एक छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक करिएगा, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।